आज किस वीडियो में हम एक ट्रिक को क्लियर करने वाले कि किस तरीके से हम कोई element कौन से group या कौन से period में exist करता है इस सी इसका पता कर सकते हैं हमने एक example लिया calcium, calcium का atomy number 20 होता है इसकी आप electronic configuration लिखेंगे तो 2882 कितनी shell का इस्तेमाल हो रहा है चार इसका मतलब ये जो element है न ये fourth period में exist करेगा जितनी shell उतने period में exist करता है अगर बाइचंस तीन shell होती तो third period में exist करता है अब हमें पता करना है कौन से एक group में exist करेगा, अगर valence electron number 1 है तो इसका मतलब first group में, ठीक है, और अगर 2 valence electron है तो इसका मतलब second group में, लेकिन अगर 3 valence electron आते हैं या 3 से ज्यादा valence electron है तो उसमें आपको plus 10 करना होता है, तो अगर 3 valence electron है तो इसका मतलब 13 group में, तो मिलते हैं नेक्स स्टूडियो में एक नए टॉपिक के साथ